वीडियो में हम जानेंगे उत्तराखंड के अंदर जो हमारा लॉकडाउन लगा हुआ है, इस दौरान यात्रा की और ट्रांसपोर्ट की, ट्रेवल की हमारी क्या गाइडलाइंस हैं। जी हाँ, व्हीकल वगैरह के लिए भी हमारी क्या गाइडलाइंस हैं, सारी चीजें डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। जो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि उत्तराखंड में लॉकडाउन के दौरान कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में हम किस प्रकार से मतलब यात्रा कर सकते हैं, तो इसमें सारी गाइडलाइंस में बता रखा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखिएगा सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस का ये नोटिफिकेशन है। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि पच्चीस मई तक हमारा लॉकडाउन अभी फिलहाल में उत्तराखंड के अंदर लगा हुआ है। अट्ठारह मई से लेकर पच्चीस मई तक लॉकडाउन लगा हुआ है और अगर आपका लॉकडाउन पच्चीस मई के बाद बढ़ भी जाता है तब भी आपकी यही गाइडलाइंस रहने वाली हैं। तो देखिएगा यहाँ पर जो है पेज नंबर टू में यहाँ पर गाइडलाइंस का पॉइंट नंबर नाइन, तो देखिएगा यहाँ पर अच्छा खासा लिख रखा है इन्होंने गाइडलाइंस में, आदेश में, कि अगर जो भी व्यक्ति उत्तराखंड राज्य के अंदर आएगा, ठीक है, किसी बाहरी राज्य से कोई भी व्यक्ति उत्तराखंड राज्य में आएगा तो उन सभी व्यक्तियों को बहत्तर घंटे के भीतर की R T P C R negative report दिखानी होगी। कोविड नाइन्टीन का चेकअप कराने की वाली जो हमारी R T P C R report है वो आपको रिपोर्ट नेगेटिव दिखानी होगी दोस्तों, तभी आपको अनुमति मिलेगी। ठीक है जी, ये हमारा पॉइंट समझ में आ गया आपको। अब देखिएगा सेकंड पॉइंट क्या है, वो ये है कि उत्तराखंड राज्य में अगर आप आना चाह रहे हो, ठीक है, आना चाह रहे हो तो आपको जो है स्मार्ट सिटी का जो हमारा वेब पोर्टल है smart city Dehradun dot U K dot G O V dot in, इस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जब आप सर्टिफाइड हो जाओगे, वेरीफाइड हो जाओगे, उसके बाद मतलब कि आप आ सकते हो और उसके बाद जो है आपको एस ओ पीज का यानी कि प्रोटोकॉल का पालन करते हुए आप यात्रा कर सकते हो। ठीक है, यानी कि उत्तराखंड के अंदर आप आ सकते हो, लेकिन आपको इस पोर्टल पे, स्मार्ट सिटी देहरादून के पोर्टल पे आपको रजिस्टर करना बहुत जरूरी है और अनिवार्य है सभी व्यक्तियों के लिए। ठीक है, जो भी हमारा बाहरी राज्य से उत्तराखंड के अंदर आ रहे हैं। ओके जी, अब देखिएगा जो अगला पॉइंट है वो हमारा ग्यारहवां पॉइंट, इसमें यह दे रखा है कि बाहरी राज्यों से उत्तराखंड राज्य में आने वाले अपने पैतृक गांवों में, ठीक है, जो अपने भाई खुद के गांव में आना चाह रहे हैं, जो उनका खुद का गांव है, उत्तराखंड में निवासी हैं, उनके परिजन रहते हैं, जो भी आना चाहते हैं प्रवासियों द्वारा, तो कोविड नाइन्टीन के संक्रमण को रोकथाम के लिए जैसा पिछली साल करा गया था उसी साल इस इस साल भी इसी तरह से कराया जा रहा है। इसमें लिखा हुआ है कि ग्राम पंचायत और ग्राम प्रधान की निगरानी में विलेज क्वारंटाइन फैसिलिटी आपको मिलेगी, जिसके अंतर्गत आपको सात दिनों के लिए आइसोलेशन बोर्ड में रखा जाएगा। ठीक है जी, सात दिनों के लिए आपको आइसोलेशन बोर्ड में रखा जाएगा और आइसोलेशन आपका पूरा होने के बाद उसके उपरांत अगर लक्षण आपके अंदर नहीं दिखते हैं तब आप अपने घर जा सकते हो। और इस चीज की पूरी सुविधाएं जो हैं राज्य सरकार पर निर्भर हैं, मतलब कि राज्य सरकार पूरी सुविधाएं आपको प्रोवाइड करवाएंगी, जैसे पेयजल व्यवस्था, वहां की साफ सफाई, विद्युत व्यवस्था और वहां की बिस्तर बेड की व्यवस्था। ठीक है, वो क्वारंटाइन के लिए आइसोलेशन के लिए जो भी फैसिलिटी है वो राज्य सरकारी फंड देगी, आपको कुछ पैसे वगैरह भी देने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। तो ये हमारा पॉइंट था। और आगे जो हमारी गाइडलाइंस हैं वो देखिएगा इसमें दे रखी हैं। फिर आगे हमारा पॉइंट है ये चौदह का, इसमें दे रखा है चौदह का ई, ठीक है, ए बी सी में आ गए हम डी और ये है ई, ठीक है। तो देखिएगा ये रहा। तो देखिएगा परिवहन के रिगार्डिंग अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, समझिएगा जो भी हमारी गाइडलाइंस हैं वो क्या क्या हैं। तो देखिएगा परिवहन के रिगार्डिंग यहाँ पर गाइडलाइंस दे रखी हैं, जो भी हमारे इंटर स्टेट मूवमेंट है उत्तराखंड के अंदर जितना भी हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट है दोस्तों, बस वगैरह जो हैं जितने भी हैं, ठीक है, वो पचास परसेंट कैपेसिटी की क्षमता के साथ ही सीटिंग व्यवस्था के साथ ही चलेंगी, ठीक है। यानी कि उनके अंदर अगर सौ सीट हैं किसी बस में तो केवल सौ में से पचास सीट पर ही आपको बैठने की सुविधा मिल पाएगी। पचास परसेंट कैपेसिटी के साथ ही पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपका चलेगा राज्य के अंदर आने के लिए, ठीक है, और राज्य के अंदर आवाजाही के लिए भी यही नियम लागू होगा। ओके जी, तो यात्रियों के लिए यहाँ पर देखिएगा साफ साफ लिख रखा है, और इसके लिए ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अपनी गाइडलाइंस रिलीज करेगा कि भाई वो उनके लिए ड्राइवरों के लिए किस तरह से करना है, और यहाँ पर यहाँ पर भी आपको बता रखा है सारी चीजें। तो देखिएगा जो हमारी पैसेंजर व्हीकल हैं, जैसे कि कोई फ्लाइट से यात्रा कर रहा है, कोई बस के द्वारा कर रहा है, रेलवे के द्वारा कर रहा है, प्राइवेट व्हीकल के द्वारा कर रहा है, आप किसी भी माध्यम से यात्रा क्यों ना कर रहे हो, फ्लाइट के द्वारा कर रहे हो, रेल के से कर रहे हो, आप आपका खुद की अपनी गाड़ी है, ठीक है, उससे कर रहे हो, टैक्सी के माध्यम से कर रहे हो, तब भी दोस्तों आपको अपने जो स्मार्ट सिटी का पोर्टल है उस पोर्टल पे आपको ई पास के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ई पास के लिए आपको आवेदन करना पड़ेगा, जिस वेबसाइट का नाम है smart city Dehradun dot U K dot G O V dot in. तो इस वेबसाइट पे आके आपको अपना ई पास बनवाना है और ई पास बनवाने के बाद ही आपको अंदर आने की अनुमति मिलेगी, ठीक है। चाहे आप किसी भी माध्यम से आ रहे हो, फ्लाइट वगैरह रेलवे स्टेशन पूरी तरह से चालू रहेगी सर्विस, ठीक है, अगर आप यात्रा पैसेंजर वगैरह के रूप में आ रहे हो ट्रेवलिंग के पर्पज से, ठीक है जी। अब देखिएगा जो बाहरी राज्यों से जो उत्तराखंड राज्य में आने वाले सभी व्यक्तियों को, जितने भी हमारे बस और टैक्सी के ड्राइवर हैं, कंडक्टर हैं, हेल्पर हैं, उनको भी दोस्तों बहत्तर घंटे के भीतर की R T P C R report अपनी नेगेटिव दिखानी होगी, तभी ड्राइवर को और उनके साथ जितने भी हमारे यात्री हैं उनको एंट्री मिलेगी राज्य के अंदर, ठीक है जी। ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ। अगला जो पॉइंट है वो इसमें ध्यान से सुनिए, वो है हमारा पॉइंट है कि जितना भी आपका पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, ठीक है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट जितना भी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अंतरराज्यीय आवागमन, राज्य के अंदर जितनी भी आवाजाही होगी ट्रांसपोर्ट के माध्यम से, उन ट्रांसपोर्ट के अंदर देखिएगा, उस ट्रांसपोर्ट का मतलब ये, चाहे वो आपकी टैक्सी क्यों ना हो, स्कॉर्पियो क्यों ना हो, मतलब कुछ भी हो, ठीक है, आपकी बस वगैरह है, कुछ भी, पचास परसेंट कैपेसिटी के साथ ही आपको सीटिंग व्यवस्था का पालन करना होगा। इसको लेकर राज्य परिवहन विभाग एस ओ पी भी अपने जारी कर दी है और इसी एस ओ पी के तहत ये गाइडलाइंस आपको बताई गई हैं यहाँ पर।
और इसमें देखिएगा तीसरे पॉइंट में इन्होंने फिर आगे लिखा है कि राज्य के जो निवासी हैं, देखिएगा केवल राज्यों के निवासी के लिए है ये पॉइंट, जो राज्य के निवासी हैं और जो गढ़वाल से कुमाऊं और कुमाऊं से गढ़वाल, ठीक है, कुमाऊं से गढ़वाल और गढ़वाल से कुमाऊं यू पी के बॉर्डर के माध्यम से यात्रा करेंगे, अंतरराज्यीय यात्रा करेंगे, ठीक है, उनको जो है कोविड का टेस्ट कराने का या प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। R T P C R या रैपिड टेस्ट आपकी आपके लिए जरूरत नहीं होगी। यहां पर देख सकते हो साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको कोविड परीक्षण के प्रमाण पत्र के लिए आवश्यकता नहीं होगी R T P C R और, और आपकी रैपिड टेस्ट की, ठीक है जी। और देखिएगा यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है कि उन यात्रियों को राज्य सरकार के स्मार्ट सिटी के पोर्टल पर ई पास के लिए रजिस्ट्रेशन जरूर करना होगा, ठीक है, और तब आपका पास बन जाएगा, तभी आपको आवाजाही की इजाजत मिलेगी। लेकिन आपको कोविड रिपोर्ट दिखाने की जरूरत नहीं है जो गढ़वाल से हमारे कुमाऊं जाना चाह रहे हैं, कुमाऊं से गढ़वाल, ठीक है। अब देखिएगा अगला जो पॉइंट है दोस्तों वो यहां पर ध्यान से सुनिए, जो ज्यादातर बहुतों के लिए होगा। जो हमारा देहरादून स्मार्ट सिटी है, जिला देहरादून और आपका हरिद्वार और आपका पौड़ी गढ़वाल और आपका नैनीताल और आपका उधम सिंह नगर, इनके लोग जो हैं मैदानी क्षेत्र से पर्वतीय क्षेत्र में जाने वाले समस्त यात्रियों के लिए, ठीक है, यानी कि ये देखिएगा हमारे मैदानी क्षेत्र हैं और आप इन मैदानी क्षेत्रों से पर्वतीय क्षेत्र में जाना चाहते हो तो आपको दोस्तों R T P C R report या आपकी रैपिड टेस्ट रिपोर्ट, ठीक है, वो आपको दिखानी होगी। तो देखिएगा इसमें दो रिपोर्ट दे रखी है कि आपका आर ए टी वाली जो रिपोर्ट है उससे भी काम चल जाएगा, क्योंकि अथवा का शब्द का जिक्र करा है, या तो आपके पास R T P C R report हो या आपके पास रैपिड वाली हो, ठीक है। तो नेगेटिव रिपोर्ट होना अनिवार्य है, तभी आपको जिला प्रशासन एंट्री देगा, ठीक है, आपको पर्वतीय क्षेत्र में आने के लिए। और जिला प्रशासन जो है जिला बॉर्डर चेक पोस्ट पर इसका कड़ाई से अनुपालन करवाने के लिए सुनिश्चित कराया जाएगा। अब देखिएगा उनके लिए बात करेंगे जो अस्थि विसर्जन के लिए हरिद्वार में आना चाहते हैं, तो उनके लिए यहां पर गाइडलाइंस दे रखी हैं कि जनपद हरिद्वार में जनपद हरिद्वार में अस्थि विसर्जन के लिए बाहरी राज्यों से अपना प्राइवेट ट्रांसपोर्ट के माध्यम से निजी वाहन या शासकीय वाहन, जो हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट है या आपका खुद का अपना प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है, उसमें जब भी आप आओगे तो पचास परसेंट प्रतिशत के साथ ही, पचास परसेंट क्षमता के साथ ही आप आओगे। और उसमें कह रखा है कि आते हुए आपको केवल चार व्यक्तियों को ही कोविड प्रोटोकॉलों के साथ ही अनिवार्य रूप से स्मार्ट सिटी के वेब पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है, ई पास के लिए। और आपकी जो रिपोर्ट है बहत्तर घंटे के अंदर की R T P C R report होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर R T P C R report से ही काम चलेगा, नेगेटिव होनी चाहिए तभी आपको राज्य के अंदर आने की अनुमति होगी। और एक व्यक्ति के साथ केवल चार ही व्यक्ति आ सकते हैं अस्थि विसर्जन के लिए, ठीक है। उसमें क्योंकि पूरा बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं अस्थि विसर्जन के पर्पज से कि बीस लोग आ जाते हैं, तो वो नहीं काम चलेगा, केवल चार व्यक्तियों को ही अनुमति है, ठीक है। चार से एक व्यक्ति हो जाए कोई दिक्कत नहीं, पर चार से आपके कमी होने चाहिए, चार या चार से कम, ठीक है।
जो अस्थि विसर्जन के पर्पज से आना चाह रहे हैं। ओके जी। और देखिएगा दोस्तों अगला जो पॉइंट है वो है हमारा जो हमारे गुड्स कैरियर हैं, मालवाहक जितने भी आपके वाहन हैं, ट्रक वगैरह, तो उसमें लदे हुए या खाली हुए जितने भी आपके ट्रांसपोर्ट हैं वो राज्य के अंदर आना चाह रहे हो या राज्य से बाहर जाना चाह रहे हो, तो सामग्री जितनी भी परिवहन मतलब कि लोड है उसके अंदर, ट्रांसपोर्ट के अंदर, तो भाई उसको ले जाने के लिए, आने के लिए पूरी तरह से अनुमति है। सभी मालवाहक यानी कि गुड्स कैरियर को वाहनों को सामग्री को लोड या अनलोड करने की अनुमति है कि गाड़ी आप लोड कर रहे हो फिर आप खाली कर रहे हो गाड़ी को, तो उसके लिए भी आपको अनुमति है, ठीक है। और जो अगला पॉइंट है जो देखिएगा, अधिकारियों और कर्मियों को अपने संगठन और संस्थानों द्वारा जारी करे गए अपना वैलिड I card के द्वारा ही आप अपने कार्यस्थल पर वापस जाने और कार्यस्थल पर आने के लिए और निरा जो हमारी दिशा निर्देश हैं उसके अंतर्गत ही आपको अनुमति मिलेगी, ठीक है। तो अपने कार्यस्थल पे आप जा सकते हो। अब देखिएगा अगला जो पॉइंट है वो है दोस्तों हमारे रेलवे स्टेशन के रिगार्डिंग। जो हमारे रेलवे स्टेशन पर, हवाई अड्डे पर, एयरपोर्ट पर जाना चाहते हैं भाई कि अब ऐसे उड़ के थोड़ी चले जाओगे रेलवे स्टेशन तक, तो आपके लिए बस होनी चाहिए, टैक्सी या ऑटो रिक्शा, तो आपको मिल जाएगी, उसकी टेंशन नहीं लेनी है आपको। रेलवे स्टेशन पर और एयरपोर्ट पे आपको टैक्सी, बस और ऑटो रिक्शा की सुविधा मिलेगी, लेकिन उन ऑटो रिक्शा और टैक्सी और बसों में आपको तभी बैठने दिया जाएगा और तभी आप यात्रा करोगे तब आपके पास वैलिड आपका डॉक्यूमेंट या आपका टिकट होगा। रेलवे स्टेशन पे जा रहे हो तो आपने प्री टिकट बुकिंग करी होगी, इसी तरह से एयरपोर्ट से, ठीक है, एग्जिट कर रहे हो या जा भी रहे हो, ठीक है, तो उस दौरान भी आपके पास टिकट होना चाहिए। टिकट जब आप दिखाओगे तभी ही आपको आवाजाही की इजाजत होगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो अगला पॉइंट है वो है हमारा कि ऑटो और टैक्सी केवल आपातकालीन उद्देश्य के हेतु ही यात्रा की अनुमति है। जो भी व्यक्ति तो ऑटो और टैक्सी के माध्यम से यात्रा करना चाह रहे हैं वो इमरजेंसी केसेस में यात्रा कर सकते हैं, लेकिन जो ट्रेवल के पर्पज से जा रहे हैं, जो एयरपोर्ट या रेल से आ रहे हैं, तो उनके लिए इमरजेंसी शब्द का यूज नहीं है, ठीक है, आप जो है आवाजाही कर सकते हो। और देखिएगा अगला जो दोस्तों इन्होंने पॉइंट लिखा है वो है आपातकालीन आवश्यकता बीमार वाले व्यक्ति एवं उनके परिजनों को आवागमन की अनुमति हो जाएगी, लेकिन आपको अस्पताल या डॉक्टर की पर्ची आपके पास होनी चाहिए, ठीक है, तब आप उसे दिखाओगे तभी आपको अनुमति मिलेगी अपने परिजन से मिलने के लिए। कोई मरीज वगैरह आपकी बीमार पड़े हैं घर में तभी आपको इजाजत होगी, लेकिन उसमें भी वो बताएंगे कि भाई आप एक ही जना जाओ मिलने जा रहे हो, वो भी इमरजेंसी के सिचुएशन में ही आप उनसे मिलने जाओ। और देखिएगा अगला जो इन्होंने पॉइंट लिखा है वो लिखा कोविड कर्फ्यू की अवधि के दौरान यदि किसी व्यक्ति को राज्य के अंतर्गत अति आवश्यक कार्य के लिए, जैसे कि आपका मेडिकल इमरजेंसी है या किसी आपके परिजन की मृत्यु हो गई है, ठीक है, अगर डेथ वाली इमरजेंसी है, मेडिकल इमरजेंसी है, तो उस पर्पस के लिए आने जाने के लिए आपको जो है उस संबंध में जिला प्रशासन द्वारा अप्लाई जब आप करोगे, जिला डिस्ट्रिक्ट पर आवेदन करोगे और आवेदन जब करने के बाद जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो आपको वेरीफाइड करेगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपको वेरीफाइड करा जाएगा, सत्यापन होगा, उसी के बाद ही आपको अंदर आने की आवाजाही की इजाजत होगी। और उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए दोस्तों आपको करना है, जब आप उसमें मेडिकल इमरजेंसी और परिजन की मृत्यु का कारण बताओगे तो उसमें आपको वेरीफाइड होने के बाद आपको जो है इस वेरीफाइड आपका कब होगा, तब आप ई पास के वेब पोर्टल पे smart city Dehradun dot U K dot G O V dot in पर आप जब विजिट करोगे तो वहां पे आपका ई पास बनवाने के लिए अप्लाई करोगे, तभी आपको वहां से ई पास मिलेगा इस पर्पस के लिए, ठीक है। कोविड कर्फ्यू में आपका अति आवश्यक कार्य है। ओके जी, अगला जो पॉइंट है वो देखिएगा यहाँ पर, वो हमारा चौदहवां पॉइंट है। हाँ, तो देखिएगा जो सामग्री के आवागमन के लिए जो राज्य में यात्रा कर रहे हैं और जो राज्य से बाहर जा रहे हैं, आयात निर्यात के आवागमन की पूरी तरह से अनुमति है, ठीक है। जो सामग्री है, कोई प्रोडक्ट वगैरह की आप आवाजाही कर रहे हो, जैसे बस, क्योंकि भाई सामान की तो हर किसी को जरूरत होती है, ठीक है। राज्य सरकारें जो हैं वरना सामान जैसे आपका खान पीन का भी है, ठीक है, वरना चल थोड़ी पाएंगी सेवाएं हमारी। अब देखिएगा अगला पॉइंट है, जितने भी देखिएगा हमारे दोस्तों सभी जितने भी आपके पैरामेडिकल और अस्पताल सहायता सेवा प्रदान करने वाले डॉक्टर वगैरह जितने भी हैं उनके लिए भी पूरी तरह से आवाजाही की अनुमति है। ओके, अब देखिएगा बात करेंगे जो हमारे दोस्तों कोविड प्रोटोकॉलों के तहत आपको पचास परसेंट सीम लिमिट के साथ ही अपने खुद का वाहन, यानी कि अगर आपका खुद का भी ट्रांसपोर्ट है, खुद का भी कुछ व्हीकल है, टू व्हीलर हो चाहे फोर व्हीलर हो, तब भी आपको अपना वैलिड I card दिखाना होगा और उसका आपको कारण बताना होगा कि आप किस पर्पज से जा रहे हो, आ रहे हो, ठीक है, तभी आपको अनुमति मिलेगी आवाजाही की, ठीक है। और पचास परसेंट कैपेसिटी होनी चाहिए उस वाहन के अंदर, इस बात का ध्यान रखिएगा। जैसे किसी बाइक पर मान के चलिए दो जने बैठ सकते हैं भाई, उस पर एक ही जना बैठा होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों यही गाइडलाइंस थी हमारी ट्रेवल ट्रांसपोर्ट और यात्रा करने के रिगार्डिंग पूरे उत्तराखंड में लॉकडाउन के दौरान। तो इन गाइडलाइंस का आप सही तरह से पालन करिएगा और यही हमारी पूरी गाइडलाइंस थी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। हमारी और लेटेस्ट ऐसी उत्तराखंड से जुड़ी हुई हमने बहुत सारी वीडियो इस चैनल पर डाल रखी हैं और काफ़ी वीडियो हम लाते रहेंगे जैसे ही कुछ भी लेटेस्ट अपडेट आएगा ट्रेवल लॉकडाउन वगैरह के रिगार्डिंग उत्तराखंड में, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.